हेलो गाइस, आज का ये सेशन बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। हम लोग जो है Indian National movement का जो टॉपिक है उसे कंटिन्यू करते हुए आज हम लोग आगे बढ़ेंगे और हमारा आज का जो टॉपिक है वो है demand of Purna Swaraj पे। ये टॉपिक्स जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ डोंट मिस। देखिए, ये टॉपिक्स जो है आपका क्लास टेंथ के व्यू से और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के व्यू से दोनों से जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं कह रही हूँ कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो हम लोग जो है आज जानेंगे इस सेशन में कि पूर्ण स्वराज की मांग जो है क्यों की गई थी, किसके द्वारा की गई थी और फाइनली इसका रिजल्ट जो है वो क्यों हुआ, क्या हुआ था, सॉरी क्यों नहीं क्या हुआ था, ये सारी चीज़ों को हम लोग जानेंगे। तो चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। जल्दी जल्दी जो है आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन्स को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, लाइक और कमेंट करना भी बिल्कुल भी नहीं भूलें। चलिए आगे हम लोग जानते हैं कि इस demand of Purna Swaraj की जो है स्टोरी जो है वो कहाँ से शुरू होती है। तो जैसा कि एटीन सॉरी 1928 में जो है Simon commission इंडिया आया था, तो उसका जो है भारत में पूर्ण रूपेण विरोध किया गया था। सभी जगह जो है उसे ब्लैक झंडे दिखाए गए थे और जो है साइमन गो बैक के नारे लगाए गए थे। फिर भी जो है इतने विरोध के बावजूद Simon commission ने जो है 1930 में आगे चल करके जो है उसने जो है अपने रिपोर्ट को जो है वो प्रस्तुत किया था। लेकिन Simon commission के इंडिया में आने से पहले ही जो है, जैसे कि उसका जब बहिष्कार किया जा रहा था तो आपका ब्रिटिश ने जो है इंडियंस को ये चैलेंज किया था कि आप लोग में जो है वो काबिलियत ही नहीं है कि आप लोग जो है अपने कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट कर सके। बट इस चैलेंज को जो है आपका मोतीलाल नेहरू जो है उन्होंने जो है एक्सेप्ट किया था और उन्होंने जो है इस कॉन्स्टिट्यूशन को लिखने की जो है का जो है बेड़ा उठाया। लेकिन ब्रिटिश ने यहाँ पे जो है कंडीशन रखा था कि जो आप कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करेंगे वो सर्वमान्य होना चाहिए, मतलब उसमें सभी की सहमति होनी चाहिए। तो आपका जो है 1928 में ही जो है नेहरू रिपोर्ट जो है प्रस्तुत किया गया और बहुत ही कम समय में, ये बहुत ही जो है सोचने वाली बात है कि सिर्फ दो महीने के अंदर उन्होंने जो है इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और दो महीने के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन को जो है ड्राफ्ट भी किया था। इसीलिए जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ब्लूप्रिंट जो है नेहरू रिपोर्ट को भी कहा जाता है। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ब्लूप्रिंट जो है वो क्या है, तो नेहरू रिपोर्ट हो जाता है इसका आंसर। तो ये ध्यान में रखेंगे आप लोग। तो जैसा कि नेहरू रिपोर्ट जो प्रस्तुत किया गया था तो उसका जो है ब्रिटिश ने जो है उसे मानने से इनकार कर दिया था, क्योंकि कांग्रेस के ही जो बहुत सारे लीडर थे उसे जो है वो नेहरू रिपोर्ट पसंद नहीं आया था, क्योंकि उसमें जो है पूर्ण स्वराज की मांग नहीं की गई थी, इसलिए जो है लोगों ने जो है इसे एक्सेप्ट नहीं किया था। मुस्लिम लीग जो थी उसने भी जो है इसे एक्सेप्ट नहीं किया था, तो इसलिए जो है इस आ, जो है इसे मान्यता नहीं दी गई थी। और आगे चल कर के जो है जैसा कि एवरी ईयर कांग्रेस का जो सेशन हुआ था, जैसे कांग्रेस जब फॉर्म किया गया था तो ये डिसाइड किया गया था कि हम लोग एवरी ईयर जो है हम लोग एक सेशन जो है ऑर्गेनाइज करेंगे और उसमें डिसीजन करेंगे कि हमारे हमारी जो है आगे की रणनीति क्या होगी। तो आपका 1928 में जो है आपका कांग्रेस का सेशन जो है ऑर्गेनाइज किया जाता है। इसी समय जो है, इस समय जो है भारत का जो है गवर्नर जनरल जो था, सॉरी वाइसराय जो था वो था लॉर्ड इरविन। तो होता क्या है, सो देखिए अब हम इसको जो है पॉइंट वाइज हम लोग समझ लेते हैं कि लॉर्ड इरविन उस समय वायसराय था और इंग्लैंड में आपका जो है इलेक्शन होने वाला था। 1929 में इंग्लैंड में जो है इलेक्शन होने वाला था और वहाँ पे जो है लेबर पार्टी जो है वो जीतती है और इसमें जो है लेबर पार्टी के जो नेता थे मैकडॉलन, ये जो है वहाँ पे जो है अपनी सरकार बनाते हैं, लेकिन जो है इनको पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं मिली थी, ये जो है मिली जुली सरकार थी, तो ये इनको जो है सभी की बातों को मान करके चलना था। और लेकिन लेबर पार्टी जो है वो इंडियन के प्रति जो है सहानुभूति रखती थी, इंडियन के प्रति जो है उनका जो है स्नेह था, वो उन लोग के प्रति जो है अच्छा सोचते थे, लेकिन जो है उनकी बहुमत की सरकार नहीं थी, इसलिए वो कुछ नहीं कर सकते थे। इसी दौरान जो है लॉर्ड इरविन जो है वो क्या करता है कि कुछ जो है अनाउंसमेंट करता है, मतलब कि आपका जो है इंग्लैंड में जो है आपका जो है असेंबली में मिल करके जो है वो डिसाइड करता है कि हमें जो है भारत में जो भी अभी कंडीशन है वो जो है बहुत ही ख़राब है, हमें उसे जो है किसी ना तरीके से जो है कंट्रोल करना होगा, तो कुछ हमें स्टेप लेने होंगे। तो वो स्टेप क्या था उसको हम लोग देख लेते हैं। देखिए क्या है कि in October 1929 the viceroy Lord Irwin announce and the unsudden offer of dominion status for India. यहाँ पे देखिए क्या होता है कि इन 1929, 1929 में जो है वाइसराय लॉर्ड इरविन थे वो जो है अनाउंस करते हैं, वो ये घोषणा करता है कि हम लोग जो है भारत को जो है डोमिनियन स्टेट, डोमिनियन स्टेट का मतलब होता है अधिराज्य स्टेट जो है वो प्रदान करेंगे। ये उसने जो है अनाउंस किया। दूसरा उसने अनाउंसमेंट क्या किया कि round table conference to discuss a future constitution. हम लोग जो है इंग्लैंड में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करेंगे, उसमें इंडियंस जो है लीडर वो पार्टिसिपेट करेंगे और हम लोग भी बैठेंगे और बैठ करके जो है इंडिया के फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ये जो है लॉर्ड इरविन के द्वारा अनाउंस किया गया। अब जो है ये तो लॉर्ड इरविन के द्वारा हुआ, लेकिन ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को जो है ऑर्गेनाइज करने के बारे में कहा गया, लेकिन कांग्रेस जो थे उन्होंने जो है इसे एक्सेप्ट नहीं किया। कांग्रेस जो है राउंड टेबल में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, उन लोगों ने जो है इसका बहिष्कार किया। आगे चल करके जैसे कि एवरी ईयर जो कांग्रेस का सेशन होता था तो वो टाइम भी आपका आ गया था। तो दिसंबर 1929 में, डेट है इसका 31 दिसंबर, कि 31 दिसंबर 1929 में जो है आपका कांग्रेस का सेशन जो है वो हेल्ड किया जाता है। यहाँ पे देखिए क्या है कि जब लाहौर में ये सेशन ऑर्गेनाइज किया जा रहा है और यहाँ पे जो है प्रेफर कि आपका जो है अध्यक्षता करने के लिए जो है प्रेसिडेंस के लिए के रूप में जो है महात्मा गांधी को कहा जाता है, लेकिन महात्मा गांधी जो है इसे जो है रिजेक्ट करते हैं और जो है जवाहरलाल नेहरू का जो है नाम कंसिडर करते हैं कि नहीं मैं जो है इस सेशन की अध्यक्षता नहीं करूँगा, जवाहरलाल नेहरू जो है वो अध्यक्षता करेंगे। तो क्या होता है कि in December 1929 under the presidency of Jawaharlal Nehru the Lahore session formalized the demand of Purna Swaraj और फुल इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया। अब जब महात्मा गांधी ने जवाहरलाल नेहरू को जो है इस सेशन की अध्यक्षता करने के लिए कहा तो होता क्या है कि अब अध्यक्षता कौन कर रहे हैं? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू कर रहे हैं। तो उन्होंने जो है मतलब कि उस सेशन में ये डिसाइड किया गया कांग्रेस के द्वारा कि हम लोग जो है, हमारा जो है अंतिम उपदेश होगा पूर्ण स्वराज, हमारा जो है मेन लक्ष्य होगा वो पूर्ण स्वराज, फुल इंडिपेंडेंस। हम लोग जो है तब तक चुप नहीं बैठेंगे जब तक हमें जो है फुल इंडिपेंडेंस नहीं मिल जाता है, भारत स्वतंत्र नहीं हो जाता है। इसके साथ जो है उन्होंने और भी कुछ चीज़ों को जो है डिसाइड किया था। वो देखिए क्या है कि it was also declare that 26 January 1930 would be celebrate as the Independence Day. उन्होंने जो है ये भी डिसाइड किया कि हम लोग जो है 26 जनवरी 1930 को इंडिपेंडेंस डे के रूप में सेलिब्रेट करेंगे, इंडिपेंडेंस डे मनाएंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि यहाँ जो मैं स्टार्टिंग में ही बोली थी कि हम लोग जो है इस सेशन में जानेंगे कि ये टॉपिक्स का जो तीन चीज़ें जो है वो क्या है कि ये पूर्ण स्वराज की मांग क्यों की गई थी, क्योंकि जो है इंडियंस के कॉन्स्टिट्यूशन को जो है रिजेक्ट कर दिया गया था, उन्हें जो है किसी भी तरीके से जो है एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा था, उनके किसी भी एक्टिविटी को जो भी वो डिमांड रखते तो सारी चीज़ों को जो है वो जो है आपका डिक्लाइन कर दिया जा रहा था। उसके बाद जो है ये कब हुआ ऑर्गेनाइज, तो 1929 में ऑर्गेनाइज हुआ था, लाहौर में हुआ था। किसने की थी, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। इसका आंसर तो आप लोगों को मिल गया। हम लोग अब आगे जानेंगे कि इसका रिजल्ट जो है वो क्या हुआ था। तो देखिए जैसा कि डिसाइड किया गया था कि 26 जनवरी 1930 को जो है हम लोग इंडिया जो है इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करेगा। लेकिन यहाँ मैं आप लोग को एक चीज़ जो है और बता दूं कि जैसे कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जब इंडिया इंडिपेंड हुआ इंडिपेंड हुआ तो उससे पहले जो है हमारे देश का जो है संविधान जो है वो लिखना स्टार्ट कर दिया गया था। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को लिखने में जो समय लगा था वो कितना लगा था, तो 2 साल 11 महीने 18 दिन लगे थे। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो 26 नवंबर 1949 को बनकर के तैयार हो गया था, बट लागू नहीं किया गया था, है ना, उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया था। तो यहाँ देखिए कि आखिर जब बन करके तैयार हुआ तो उसे इम्प्लीमेंट क्यों नहीं किया गया था, टाइम क्यों लगा। तो कुछ जो है इम्पॉर्टेंट डेट भी जो है उसका जो है महत्व रखता है, और भी बहुत सारे जो सिस्टम थे वो महत्व रखता है। तो यहाँ देखिए आप लोगों ने कभी सोचा कि आखिर 26 जनवरी ही जो है हमारे कौन जो है हम लोग जो है रिपब्लिक डे के रूप में क्यों सेलिब्रेट करते हैं, 26 जनवरी ही डेट क्यों रखा गया, कॉन्स्टिट्यूशन तो हमारा पहले ही तैयार हो गया था, लेकिन हमें जो है एक ऐसे डेट की ज़रूरत थी जो इम्पॉर्टेंट हो। तो ये डेट जो है आपका इसलिए इम्पॉर्टेंट था क्योंकि 26 जनवरी 1930 को भारत ने अपना पहला इंडिपेंडेंस डे जो है सेलिब्रेट किया था, इसलिए जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए हुआ क्या कि हमारा देश जो है कि वो जो है 15 अगस्त 1947 को जो है आज़ाद हुआ, तो वो डेट तो हम लोग बदल नहीं सकते थे, लेकिन 26 जो है जनवरी जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट था, तो इसलिए जो हमारा जो है कॉन्स्टिट्यूशन को इम्प्लीमेंट जो है आपका इसी दिन किया गया और इसलिए हम लोग जो है 26 जनवरी को जो है रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको जो है ये जानकारी अच्छी लगी होगी। चलिए जो है हम लोग जो है आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं कि आगे फिर क्या हुआ। तो देखिए कि जैसा कि डिसाइड कर लिया गया था कि हम लोग जो है इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करेंगे। अब यहाँ पे क्या होता है कि when peoples were to take a pledge to struggle for complete independence, और लोग जो हैं उन सभी लोग जो है ये प्रतिज्ञा लिए कि हम लोग जो है तब तक जो है शांति से नहीं बैठेंगे जब तक हम लोगों को कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं मिल जाता है। But the celebration celebration attract very little attention, लेकिन जो है ये सेलिब्रेशन जो है वो बहुत ही जो है कम लोगों तक जो है इसका जो है इफेक्ट पड़ा, या हम लोग कह सकते हैं बहुत कम लोग जो है इसकी तरफ अट्रैक्ट हुए थे। इंडिपेंडेंस डे के रूप में सेलिब्रेट करने के लिए तो कहा गया, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो है 26 जनवरी को झंडा फहराया और उसके बाद पूरे देश में जो है स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया, लेकिन फिर भी जो है इसका बहुत ही कम इम्पैक्ट जो है हमें देखने को मिला था, बहुत ही कम असर रहा। आगे क्या होता है कि so Mahatma Gandhi had to find a way to relate this the abstract ideas of freedom to more concrete issue of everyday life. अब जो है महात्मा गांधी जो है वो अब फाइंड करना चाहते थे कि फाइनली आखिर जो है हम लोगों ने जो ये डिसाइड किया तो इसका जो है उतना अटेंशन हमें लोगों का नहीं मिला, तो हमें जो है कुछ अब एक ऐसे रास्ते तलाश करने होंगे जिससे कि हम लोग जो है सभी लोगों को जो है कनेक्ट करके और हम लोग फाइनली जो है स्ट्रगल कर सकते हैं इंडिपेंडेंस के लिए। और वो उनका जो है रास्ता क्या था, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट, इस रास्ते को उन्होंने अपनाया और 1930 में जो है आपका सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट जो है स्टार्ट हो गया था। यहाँ देखिए क्या है कि जैसा कि ये डिसाइड किया गया था 26 जनवरी 1930 को जो है हम लोग इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करेंगे, और ये निश्चय भी किया गया था कि हम लोग जो है तब तक शांति से नहीं बैठेंगे जब तक हमें जो है कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे मैं जो है कुछ बता दूं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो है ये जो प्रतिज्ञा ली थी कि हम लोग शांति से नहीं बैठेंगे, तो उन्होंने एक बात भी कही थी कि भारत में जो है अंग्रेजी सरकार ने केवल देश की प्रजा को ही पराधीन नहीं किया है, नहीं बनाया है, बल्कि उसका आधार भी भारत के शोषण पर है। इसलिए हमें क्या करना चाहिए कि हमें जो है अपने आप पे विश्वास रखना चाहिए और भारत को जो है अंग्रेज़ों का समर्थन जो है नहीं करना चाहिए और हमें जो है पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त कर लेनी चाहिए। जैसे कि इंडिया में जो है हम लोगों ने जो है ब्रिटिश को सपोर्ट किया था, तब जो है वो हम लोगों पे शासन कर पाए थे। अगर हम लोग उनको सपोर्ट करना छोड़ दें तो वो लोग जो है नहीं रह पाते। तो इसलिए आगे का जो रास्ता था वो था सविनय अवज्ञा आंदोलन की तरफ, सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट की तरफ, और जो है सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट जो है आपका आगे जो है वो फिर स्टार्ट किया गया। तो हम लोग जो है आज के इस सेशन में।